हेलो एव्रिवान माइनेमी चंदन सिंग एन आम एर इंगलिस ट्रेनर दोस्तों आज का जो वीडियो है वो बहुत बड़े कंफूजन के ऊपर है और कई लोग कंफूज्ड हैं बहुत लोग को पता नहीं है प्राबलम ये है कि जो दो शब्द है इनमें फर्क क्या है पहला शब्द है कंफूजन दूसरा जो शब्द है कंफूजन और बहुत लोग कंफूज होते हैं कि एक ही जैसा तो लग रहा है ध्यान दीजिए जो पहला शब्द है इसमें एफ ओ और जो इधर वाला है C-O-N-F-I-R-M तो O वाला क्या है और I वाला क्या है तो conform, conform दोनों में क्या फर्क है शुरू करते हैं दोस्ते जो O वाला है, जो conform है यह verb है, पहले इस पर काम करते हैं इसका मतलब क्या होता है गाईस इसका मतलब है किसी भी rules regulation का पालन करना यानि कि उसके अनुसार चलना आप school में है किसी society में है किसी समाज में जहां भी आप है तो उनके कुछ अपने protocols होंगे तो अगर आप उसका पालन करते हो उसके हिसाब से ताल मिल बैठा कर चलते हैं यानि कि आप क्या करते हैं उस rules को आप conform करते हैं वो वाला conform नहीं है यह O वाला है C-O-N-F-O-R-M conform और जो I वाला है वो आप लोग पहले से ही जानते होंगे यह बिल्कुल डिफरेंट है तो इस conform का मतलब है उसका पालन करना है जैसे यहां लिखा है कि to obey और comply with आप उसका आज्या मानते हैं उससे तालमिल बिठाते है a set of given rules और standards कोई standard पहले से बरकरार है आप जाते हो तो आप भी उसी standard को follow करेंगे यानि कि आप उसी standard को conform करते हो जो given rules है आप उसी को follow करते हो उसके हिसाब से चलते हो यानि कि आप उसे conform करते हो तो यहां तक clear है जब आप conform बोलेंगे तो उसके साथ या तो आप to लगाएंगे या with लगाएंगे तो अब examples देखते हैं गरेंगे यहां लिखा हुआ है कि she refused to conform to the rules and regulations of the school अब इसका क्या मतलब है she refused, उसने इनकार कर दिया to conform to the rules and regulations यानि कि school के कुछ rules और regulations पहले से है अनुसार चलने से उसने refuse कर दिया तो देखे रहे, conform के बाद हमने to लगाया और to के बाद वो जो given rules regulation से वो दिखाना है यानि कि conform to the rules, conform to the regulation, conform to this custom ऐसे कर के आप बता सकते हैं एक और देखे I always drive conforming to the traffic rules मैं हमेशा drive करता हूँ traffic rules के नियमों को conform करते हुए conforming to the traffic rules, यानि कि जो traffic rules है उनके हिसाब से, उसके मताबिक उनको follow करते हुए तो conform to का इस्तमाल होता है एक और देखते Your kitchen doesn't conform to hygiene regulations यानि कि हर kitchen में होना चाहिए कि भई कुछ hygiene regulations है जो नियम है, कि भई ये hygiene होना चाहिए और आपके kitchen में गया तो इतनी गंदगी है यानि कि वो उस hygiene level को maintain नहीं कर रहा है उससे तालमिल बिठा कर नहीं चल रहा है यानि कि वो जो hygiene rules regulations है उसको आपका kitchen conform नहीं कर रहा है कब तक भई, until they conform to national safety guidance यानि कि जो national level की जो safety guidance बनी है तब तक ये उसको conform न करे, उसका पालन न करे तब तक आप बेच नहीं सकते हैं तो I hope कि आपको ये conform o वाला clear हो गया होगा अब आते conform I वाला ये क्या है भई ये conform ये भी एक verb है और इसका मतलब है पुष्टी करना, पका करना, अस्थाई करना यानि कि to establish the accuracy, truth and the genuineness of something कोई चीज है, वो भई genuine है कि नहीं आप उसकी पुष्टी करते हो, यानि कि आप उससे conform करते हो आई वाला, आप conform करते हो कि भाई ये बंदा सच्चा है कि नहीं, आप conform करते हो आप मतलब एक पुष्टी कर लेते हो कि हाँ, ये बात सही है उसे promotion मिला कि नहीं, आप conform कर लेते हो आपका जो seat है train में वो बिल्कुल आपका हुआ कि नहीं वो आप conform कर लेते हो तो जो I वाला conform है उसका मतलब है पुष्टी करना एकदम पका कर लेने कि हाँ यार बिल्कुल सही है, बिल्कुल वो time सही है भाई ये confirm कर लिया, मैंने मुझे उसी वक जाना है ये है confirm I वाला examples देखते हैं यानि कि जो सबूत है वो ये मतलब पुष्टी करते हैं कि पीटर नाम का जो वेक्ती है वो गिल्टी है, वही जो है वो दोशी है, यानि कि सबूत इस बात को बिल्कुल पक्का कर देते हैं पुष्टी कर देते हैं, एक और देखते है Your reservation has been confirmed आपका जो reservation बिल्कुल हो गया यानि कि उसका जो promotion है अब राइटिंग में दे दिया गया है तो बिल्कुल confirm हो गया है कि भाईया, अब ये promoted, promote हो गया है तो confirm आईवाला This blood test has confirmed that you are suffering from typhide पहले तो शक था अब blood test ते बिल्कुल ये पुष्टी कर दिया है कि भाईया, आप typhide से पेडित हो तो फर्क देख रहे हैं दोस्तों आईवाला confirm पुष्टी करना एकदम पक्का कर देना कि यही है और जो ओवाला confirm है ये कुछ given rules, regulations के मुताबिक चलना है उनको follow करना है ये है difference ओ वाले confirm में और आई वाले confirm में I hope ये clear होगा सो आज के लिए बस इतना है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन टेक केर कीप प्रक्टिसिंग और आप चाहें तो इसका एक स्क्रिंशाट ले सकते हैं थैंक यू गाइस